Question number 12, exercise 12.1, class 6 mathematics. Like and subscribe जरूर करिएगा बच्चों। Cost of a dozen pen, dozen dozen means 12 pen की कॉस्ट कितनी दे रखी है, 180 दे रखी है। And the cost of 8 ball pen, 8 ball pen, 8 क्या है, बॉल पेन है, उसकी कॉस्ट कितनी दे रखी है, 56 दे रखी है। Find the ratio of the cost of a pen to the cost of a ball pen. इनके क्या निकालनी है, Ratio निकालनी है, ठीक है। Ratio निकालने के लिए हमारी क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। तो हम इनकी पहले क्वांटिटी इक्वल कर लेते हैं, ठीक है ना। मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये 12 पेन की कॉस्ट इतनी दे रखी है, एक पेन की निकाल लेंगे। एट एट बॉल पेन की दे रखी है, एक बॉल पेन की दिखा लेके। जो आप Ratio पूछा, किसका पूछा, पेन टू बॉल पेन, तो पेन को ऊपर रखेंगे, बॉल पेन को नीचे रखेंगे, यानी पेन को ऊपर और बॉल पेन को नीचे, मतलब उसकी कॉस्ट ऊपर और कॉस्ट नीचे रखेंगे और उसे हम सिंप्लीफाई करेंगे अगर होता है, ठीक है ना। अब शुरू करते हैं। Cost of 12 pen is equal to 180, ठीक है ना। तो cost of one pen 180 divide by 12, ठीक है ना। इसे हम काट लेते हैं, जो भी इसका कट कटा के आ जाता है, 12 की टेबल में 180 आता है, नहीं आता, चलो हम 2 से काट लेते हैं पहले, 2 6 द 12, 2 9 द 80, 0, ठीक है ना। अब ये 9 और 0 किससे कट रहा है, अब ये 2 से कट रहा है, 3 से भी कट रहा है, पहले 2 से कट, 2 3 द 6, 2 4 द 8 और 2 5 द 10, 3 से कट रहा है क्योंकि 4 और 5 कितने होते हैं, 9 होते हैं, 3 1 द 3, 3 1 द 3 और 3 5 the 15, that is equal to 15 upon 1 is equal to 15। ये Ratio नहीं पूछा, इसकी कॉस्ट नहीं, cost of one pen. Similarly cost of 8 ball pen, pen to ball pens का हमें Ratio निकालना है, is equal to rupees 56, ठीक है ना। इसी तरह cost of one ball pen is equal to 56 upon 8 rupees 7, rupees 15, ये भी हमारा रुपीज़ में था। अब हम क्या, अभी क्या चाहिए, रिक्वायर्ड Ratio किसका पूछा ये, pen is equal to pen का किस चाहिए, required ratio is equal to a pen, a pen cost upon a ball pen, Cost, pen की कॉस्ट कितनी है? रुपीज़, रुपीज़ फिफ्टीन, और इसकी कितनी है? रुपीज़ सेवन। रुपीज़ से रुपीज़ कटा, fifteen upon seven is equal to fifteen is to seven. ठीक है, रुपीज़ से रुपीज़ कटता है, रेशो में किसी की कोई यूनिट नहीं होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो था ट्वेल्व था हमारा यहीं ख़त्म होता है। आपके समझ में आ गया होगा। इसमें डॉजन की दे रखी है, हम एक की निकाल लेते हैं, और इसमें एट बॉल पेन की दे रखी है तो इसमें भी हम एक निकाल सकते हैं। हम ऐसे भी कर सकते हैं, ट्वेल्व की दे रखी है, फिर उसके बाद एट बॉल पेन की भी निकाल सकते हैं, तब भी हम कंपेयर कर सकते हैं। तो उनकी दोनों क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। और फिर उसकी जो, जो हमारी यूनिट है, यानी कि ये भी रुपीज़ में, तो ये भी दूसरा भी क्या होना चाहिए, रुपीज़ में होना चाहिए। ये नहीं कि इसकी पैसे में दे रखी है तो हम पैसे और रुपीज़ को सबसे पहले फिर हमें क्या करना पड़ेगा, पैसे को भी रुपीज़ में कन्वर्ट करना पड़ेगा। Okay, thank you very much.